दोस्तों, आखिर आज वो दिन आ ही गया जब चार साल के लंबे अंतराल के बाद Shahrukh Khan की बड़े पर्दे पर वापसी हुई है। Shahrukh Khan ने Pathan मूवी से जो वापसी की है उससे बायकॉट करने वालों के मुंह बंद हो गए हैं। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं फिल्म से जुड़ी खास बातें। फिल्म की कहानी देशभक्ति के इमोशन पर आधारित है। Shahrukh Khan एक रॉ एजेंट है जो देश को बचाने के मिशन पर है और रास्ते में आने वाली हर अड़चन से दीवानों की तरह टकराने को तैयार है। शाहरुख ने मूवी में जो एक सच्चे देशभक्त का किरदार निभाया है उस पर हर एक भारतीय को गर्व होता है। जिम यानी John Abraham का किरदार भारत को तबाह करने वाली हर प्लानिंग के लिए मुस्तैद है। मूवी एक्शन से भरपूर है। Shahrukh Khan, John Abraham, दीपिका तीनों फुल एक्शन मोड में दिखाई देते हैं। शाहरुख ने उम्र के इस पड़ाव पर भी गजब की फिटनेस हासिल कर रखी है और अपनी एक्टिंग से दर्शकों को कुर्सी पर पेटी बांधने के लिए मजबूर कर दिया है। दर्शक भी Shahrukh Khan को एक्शन रोल में देखना चाहते थे। यह मूवी उनकी उम्मीदों पर सौ प्रतिशत खरी उतरती है। लंबे बालों में शाहरुख का एक अलग ही स्वैग नजर आता है। फिल्म में टाइगर यानी सलमान खान का कैमियो भी फुल पैसा वसूल है। सलमान का फिल्म में आना करण अर्जुन मूवी की याद दिलाता है। सलमान की एंट्री एक धमाकेदार बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ होती है और पूरे थिएटर में खूब तालियां बजती हैं। कुल मिलाकर पठान एक भरपूर एंटरटेनर फिल्म है। शाहरुख ने इस मूवी में सब एक्शन किए हैं जो वो लंबे समय से करना चाहते थे। मेरे हिसाब से मूवी में वो सब मसाला है जो एक देशभक्ति की इमोशन और एक्शन मूवी में होना चाहिए। भारत की यह पहली मूवी है जिसमें आईमैक्स कैमरे का इस्तेमाल हुआ है, जिससे मूवी की वीएफएक्स किसी भी टॉप हॉलीवुड एक्शन मूवी से कम नहीं है। तो बाइकआउट करने वालों से मेरी अपील है कि बहुत विरोध कर लिया, अब एंटरटेन के लिए थिएटर में जाया जाए, क्योंकि बहुत दिनों के बाद बॉलीवुड ने एक अच्छी फिल्म दी है। धन्यवाद।